आओ सुनों सुनाईये जी किताब आदे कोज़ पन्ने आओ सुनों सुनाईये ए सारी दुनिया ग्यान दा सागर जिस नू मन्ने आओ सुनों सुनाईये जी किताब आदे कोज़ पन्ने आओ सुनों सुनाईये नमस्कार आदाब सत्स्रिया काल दोस्तों मैं हां सर्ब जीत सिंग अते हाजिर हां प्रोग्राम लैके किताब बां दे पन्ने आज ज़दे एस प्रोग्राम विच्च तुसी सुनोंगे नानक सिंग दी लिखी पुस्तक मेरी दुनिया दा उन्निवां अद्याए एस किताब दे पांज पाग हन जिस विच्चों बचपन्तों जवानी तक अते जीमर रहां ते मिले कुछ व्यक्ती ए दो पाग तुसी सुन चुके हो ते आज कल तुसी सुन रहे हो इस किताब दा तीसरा हिस्सा सन सन ताली दे असरा हेट इस तीसरे पाग विच्चों में तुसी दो अध्याए सुन चुके हो मान ते सरीर दी बिमारी ते दूसरा अल विदा तर्मसाला आज दे इस प्रोग्रम विच्च असी तुन सुना रहे हैं इस तीसरे पाग दा तीसरा अध्याए अते इस किताब दा उन्निमा अध्याए बंद करो लहू नाल लहू तोना ए लेख सोला अप्रेल उन्नी सो पंजादी एक शामनू लिख्या एक वरा दो वरे तिन वरे हो गयने लोकानू लहू नाल लहू तोन दिया पर की मनुखता दे चेरे तों वो बदनुमा दाग मिट गया है सगो उगड़दा यह उन्दा है एक पासे जे सौ मारे गये तां दुझे पासे वालया ने दूने मार के बदला चुकाया उस्तों बाद सैंकड़यां दी गिंती हजारां विच बदली ते फेर लखां विच ते अजे ए सिल्सला उससे तेजी नाल जारी है बांद नहीं वया इनसान दी इस बेहुदा जहनियत ने उन्नी सो संताली विच दास लाख निर्दोशां दा लहू वीटया ते करोडा नू बेकार कीता अखीर जद लहू दे चिकड़ विच फिर फिर के इनसान दे कदम सिथल हो गए जद गले काट काट के इस दियां शुरियां खुंडियां हो गईया ते हिकां छेक छेक के जद इस दा गोली गठा मुकंते आगया ता आपनी ताकत नू ताजा दम करन लई ओ कोज चिर लई सुस्ताया संतालीतों बाद अटताली ते उनिंजा दे साल इस तरह बीते जिमें मनुख नू आपना खुनी रुजियमा पोल गया होगे पर असल विचे पुल्या नहीं सी सगों अंदरे अंदर किसे नमे कांड दी त्यारी सी जिडी सन पंजा चड़ दें ही बंगाल दी किसे नुकरों फेर अमल विच आउनी शुरू होगे अज बंगाल बल रहा है पूरबीवी ते पच्छमीवी जे एक बंगे कुझ ठ्रमा होंदा है तां दुझे बंगे तेजी शुरू हो जान दिये इस उते वड़ा वड़ा ए के फिरकू अखबार ते फिरकू लीडर जद तीक होना दे पीपे विच तेल दा आखरी तुपका बाकी है पड़क दी आगोते छिटे ते छिटा देई चले जन्देने लाटा उचियां होई जन्दियाने मनुखी सरीरा दियां होला पुझी जन्दियाने ते फिरकू धैत मजे नल बैठा चब भी जा रहा है अखबारां वाले ते विकरी बद रही है ओना दियां मशीना आठ दे थां चवई-चवई केंटे चल दियाने लाओ चमकाओ लीडरानू शहीदी ते सूर बीर दे खिताब मिल रहेने ते हाथियां उते ओना दे जलूस कड़े जा रहेने दोहा देसां दे मजह भी बुलारे जिस बे शर्मी ते दीदा दलेरी नाल पिछले कई साल लांतों नंगा नाच नाच रहे ने इस बारे कुछ दसंदी लोड नहीं जाब दी पर वनगी दे तौर ते एक नजम दियां कुछ तुकां पेश कर दा है जड़ी पिछे जे पाकिस्तान दे रोज नामा शह बाजविच शपी सी इन नजम इस तरह है आता है मुझे अकल पे नहरू की ताजब इतना भी ना सोचा कहां बनियां कहां अफगान हम दाल और आटे का दिखाएंगे तुम्हें भाव बाकाइदा होने दो जरा जंग का ऐलान फिर थामना सिख्खों को के भागेना वहां से पट्याले को जिस वक्त बड़े साहिबे इमान फिर धोतियां उड़ती नजर आएंगी हर कसु खुद अपनी हकीकत को समझ जाएंगे हिंदू ए है वनगी उनना फिरकू जनूनियां दे दिमाग दी जिड़े इस अहाधती के मनुखता नू जलील कर चुकन तो बाद भी ठंडे नहीं हुए निरा एहो नहीं के इस नामराद बिमारी ने पाकस्तानियां नू ही गरदनाया हुए बलके साड़े देश दे जनूनिता इस नालों वी चार कदम अगां जा पहुंचे ने उपर ली नजम पाकस्तानी अखबार शाहबाज विच्चों नकल करके साड़े देश दे अखबार परतापने आपने कालमा विच शापी सी ते इस दे नाल ही एक जवाबी नजम वी जड़ी आपनी वलनों स्याने एडिटर ने पावे नेल ले उते दैला मारं दे ख्याल नल देती होएगी पर असल विच ता ए लहू नाल लहू तोंदा ही तरीका है हो सकदा है एडिटर शाह बाज ने उपरोकत नजम शाप के ते आपनी वलनों कोई बड़ा स्वाब ते पोनदा काम कीता हुए पर सानू ता दोहा दी अकल उते रोण हुँदा है जिड़ी हत्था विच मसाला फड़ी इस बे दर्दी नाल आपने पाठकानू जहालत ते बद तमीजी दी खडवल हे की ले जा रहे ने जह सच मुच एसे दा नाव देश पगती जह हुबल वतनी है ता दोहा देशा दा रभी रखा है मनुखता दे नाम ते ओना लोकां दे दीन तरम दे नाम ते ते नरदोश्या दे खून दे नाम ते मैं दुहाई देंदा हां के बाज आजाओ ए बारूदी खेड खेड़नतो जे एसे तरह दुपासेओं बारूद उशाली दा रया ता कोई अचमबा नहीं जे एक वारी फेर दोहा देशा नूँ ओही संताली वाले परलेकारी दरिश विखने पैन जनता दा राओं अन्ना बोला उंदा है जिस कारके उसनू उना दोश नहीं दे सकदे पर हारानी दा म नूँ उना संपादकां दी अकल उत्ते हुं दी है जिडे ना केवल एहो जईयां शैतानी नजमा अपने अखबारां मेचे शापदेने सगों बड़ी शान नाल उना दे जवाब भी दिन देने एक वार्दी पढ़की होई अग की कुछ नहीं कर जान दी एक किसी तो गुज नहीं इंत काम्ता जजबा ना पुलिस दियां संगीना ते ना ही फोई दियां गोलियां रोक सकदियां ने जित्धे ए जजब़ा होए के उनना साड़े सौ बंदे मारे ने असीं पंचसो मार के बदरा लमांगे उत्धे संगीना तनिया रह जन्दियांने ते कर्फियू लगे रह जन्दियने पर खूनदियां नदियां रातो रात पता नहीं कौन वगा जन्दा है ते केड़ा देव बजारा महलें विच फिर के बनेरियानू निहानालर रला जन्दा है सुवेरे उठके खलकत अखबारां दियां मोटियां मोटियां सुर्कियां पड़ दी है फलाने थां ते ऐ हो गया तिमके थां जंग हो गया ते पड़्द्यां पड़्द्यां मर्दादा मर्दव पुना मुड़ नमे सिरे हदां बनने तोड़न लग पेंदा है पर आखर कद तीक इस तरह लहू नल लहू तोता जाएगा केडी गैबी ताकत इस एहमक इंसान दे आके हाथ फड़ेगी की एस सिल्सला एदा ही जारी रहेगा जद तीक सारा हिंदोस्तान ते सारा पाकस्तान मोक नहीं जान दे की कदी कोई एवी सोचेगा के इस सौधे विच नफा किसनो वया पाकस्तान नो के हिंदोस्तान नो एता हालत है दोहा मुल्खां दी जनता दी हुन जरा एक नजर हकूमत दे पॉलिटिक्स वल मारो इस विले पाकस्तानी हकूमत हूरे वटवट के हिंदोस्तान नो लड़ाई दियां तमकियां दे रही है ते अगों पार्त वलनों जवाब विच क्या जन्दा है के बच्चो जे लड़ाई दा बहुता चाया तां आओ मदांच सारी शेही बगार के रख दे आंगे इस दे नाली दोहाँ पास्यां दे रेडियो इकको सुर्ताल विच बोल देने असी लड़ाई नो पसांद नहीं कर दे पर जे साननू लड़ना ही प्या तां दुश्मन नो नाकनाल चने चबा दे आंगे पर जे गहराई नल सोचे जावे तां लड़ना दोमे मुलक ही नहीं चाउंदे लड़न जोगे ए रही नहीं पाकस्तान जेड़ा वदवद के बढ़का मारदा है ओ तां अंदरूनी तौर ते असलों ही पुखावया प्या है ते थोड़े बहुते फरकनाल एहो हालत पारत दा है लड़न छड़ के मैं तां कहांगा के जे इना दोहां देशां पास अपने अपनों जियुद्यां रखन दी ताकती रह गई वई तां दोहे इसनों घनीमत समझन वंडियां तों बाद जिस तरह दोहां देशां दी ताकत दा वड़ा हिस्सा वतन छोड़ानों अबाद करन विच लगातार खर्च होंदा जा रहा है ते दुपासी बद अमनी, पोख, बेरुजगारी ते होर अनेक कां रोकां रुकावटा ने जिस तरह दोहां मुल्खां दी आर्थिकता दा कचुंबर कड़या है इसनों दोहे पली तरह वाकफ हान फिर केड़े बुत्ते दे कोई लड़ाई दियां बढ़का मार सकदा है सो ए गलता यकीनी है के लड़ाई लई ना पाकिस्तान ने मैदान वेच कुदना है ते ना हिंदोस्तान ने पर इस वेले हजार लड़ाईया नालों वद्ध खत्रा जिड़ा दोहां देसा नों अजगर बढ़के निगली जा रहा है ए है लहू नाल लहू तोन वाली जहनियत फिर कुद्यात दा खोरू जिड़ा आए दिन कड़यां बद्धी इंसानी लहू पीवी जन्दा है पर रज़दा नई चलो मानलो के लड़ाई हो गही रहेगी जिहा के कईया दा ख्याल है पर स्वालता फिर उथे दा उथे ही रहेंदा है के लड़ाई दा नतीजा की होवेगा आम ख्याल कीता जन्दा है के जे लड़ाई छिड़ पई ता जित यकीनी तौरते हिंदोस्तान दी होवेगी पार्तली पाकस्तान नो जित लेना शायद संभव ही होवे जद के वसीलियां अते अबादी दी बहुतात दे लिहाज नाल हेंद दे समने पाकस्तान काफी छोटा है पर जित जानतों बाद भी की पार्त सुखदी नींदर सौँ सकेगा पाकस्तान नो जितना जे मुश्किल नहीं ता पाकस्तान नो हजम करना था खासा आउखा काम होवेगा आज दे समय विच तलवार दे जोर किसे मुल्क नो जित के उसनो काबू विच रख सकना मखाल नहीं अंगरेजी राज विलेवी ता मुसलम लीगिये अपना टायाइटान दा चुला हमेशा वकराई बनाई रख दे सन फिर होन मी इस गल दी की गरंटी है के दस करोड मुसल्मान पार्ती राज हेठ बीबे राने बन के रहनगे एता उठ दे सफर वाली गल है चड़ाईनों वी लानत ते उत्राईनों वी लानत खून नाल खून ना कदी तोता जा सकया है ते ना तोता जाएगा ते इस दा उपाओ उपाओ की है उपाओ है पर उस दी वर्तों आज कौन करे यहो स्वाल जरा टेड़ा है आज दोहां देशानों आपने दुश्मन नों जितन लई उस हथार दी लोड है जिस नाल बाबे नानक ने बाबर नों जित्यासी एक वाली जे इस हथार नों वर्तन लई दोपासी थोड़ी जिन्नी फिजा पैदा कीती जा सके ता यकीनन एह उपाओ मुअजज़ा साबत हो सकदा है पाकिस्तान दे नाओ ते पाकिस्तानियानों ते हिंद दे नाओ ते हिंदोस्तानियानों उबारना सौखा है ते इस दुवली उबार दे नतीजे भी असी रज रज के वेख अते पुगत चुके हैं दोहां देशां देवासी पर होन लोड है दोहां देशां देवासियानों इंसानियत दे नाते उबारन दी ये यकीनी गल है के जद तीक दोमें मुल्क मनुखता दे नाते नहीं उबारे जन्दे तद तीक पंजाब उजडदे ही रैंगे ते बंगाल सरदे ही रैंगे मारे ग्यादी गिंती दा चगड़ा चलदा ही रहेगा ते इंतकाम दा पूतना मच्छरदा ही जाएगा दोहा देशां विच पामे लगातार कईया सालांतों लहू ते अगदा वटांदरा चला आ रहा है जिसने इतफाक ते प्यारदा पिंडा पोटा पोटा जखमी कर देता है पर इना कुझ हो जान दे बावजूद वी अजे तीक दोपासी दोहा देशां विच एक ऐसा अनसर बचया होया है जिस दे आसरे टुटी गंडी जा सकदी है रोस से पुलाए जा सकदे हन ते इंतकामदा पूतना नश्ट कीता जा सकदा है ए अनसर है मानवता दे दर्दी कला कारा दी शरेनी पार्त विच वी ते पाकस्तान विच वी काफी गिंटी विच ऐसे सजन मौजूद हन जेडे मानव प्यार ले तड़ रहन पर उना दे ख्यालानों उबरन फैलरन लई वसीला को इनी लवद मेरा यकीन है के दोमे हकूमता जे कदी आपो आपने देशां विच ओ ए हो जाए मनुखता दे आशकानों कठया करके उनानों एदर ओदर मिलन ते साज पैदा करन दा मौका मौहया करन ता दिना वेच ही सारा वातावरन बदल जाएगा पिशले दिनी दोहां देशां दियां कोज साहतिक पार्टियां एक दुझे मुल्खां वेच आपने तर्म अस्थाना दी यात्रा करन गईया सथान ता दोहा पासियां दी जनता ते हकूमत ने जेडी उना दी आवपगत किती, ओ बड़ी आशा परी सी, यात्रियां ने आपो आपने देशवासियां नू आगे दस्या, के साड़ा बड़ा सतकार किता गया है, साड़ी बड़ी सेवा ते इज़त किती गई है, इस दा असर दु एत की सिरी गुरु नानक देव जी दे, गुर पुर्भ वाली रात असी, रेडियो उते पाकिस्तान लहोर नू सोन रहे सां, के उत्थों दे किसे अधीवदा ब्राड कास्ट कीता होया एक प्रोग्रम सुनाई देता, हमारा बाबा नानक, साड़ा सारा ते आन इसने खिच की दसां, मैं किनना पर भावत वया उसनों सुनके, बोलन वाले ने वी मिंट तकरीर कीती, जिस विच ऐसे सोने विद्वता ते शर्दा परे रांग वेच, उसने गुरु नानक देव जी दे अवतार दी व्याख्या कीती, के रोम रोम वेच ठंड पै गई, इस दे नाल ही जपजी दी एक पोड़ी, गावे को तान दे अर्थ करके, बाबे दा जीमन आदर्श समझाया गया, मैं नी समझदा के कोई सिख विद्वान मी एदू चंगी व्याख्या कर सगदा होए, एहो चीज चार मार्च नू होली दे संबंध विच द्रिष्टी गोचर होई, जद लहाओर रेडियो तों अद्धे कंटे दा एक फीचर पेश कीता गया, पहला होली दे निकास बारे पहलाद अते हर नाखश दी कथा सुनाई गई, फिर क्रिशन पगवान दी रास लिला दा नजारा ऐसे सोने ते टुकवे गीता रही बन्नेया के सुआदी आ गया, खास करक के एक गीत होली आई दे कहना ब्रिज के बसिया, जिस मस्ती वेच चूम चूम के गाया गया, इस दाता पुछो ही ना कुछ, सुन के सरूर आ गया, उपरोकदों में प्रोग्राम सुन के ही मेरे अंदर ए सतना लिखन दी परेर ना उठी सी, चलो हो और हाले कुछ ना सें, ज दोपासीं ए हो जाए रेडियो प्रोग्रामां दा सिल्सला जारी कीता जावे, ता मेरा यकीन है के दिना वेच ही हवादा रुख बदल सकदा है, दोहां देसां दे कलाकार जे कदी आपनी जिम्मेवारी नो महसूस कर दे होए, इस पासे उचेचा त्यान देन, ते हकूमता वलनों ओना लोकां दी होसला इफजाई कीती जावे, ता ओना मुमकिन नो मुमकिन विच बदल सकदेने, कलाकार नो कुदरत ने ओ शक्ती बखशी है, जिस नाल ओ जुग पल्ट के रख दिन्दा है, दुनिया दे इतिहास विच कलाकारा ने ओ ओ कारना में कीतेने, जहडे वड़े वड़े शतरपती राजे ना कर सके। पैना तो हडी रखडी बनन ले बेताब ने, जिनना दी लाजनू फिरकू पूतना पैराहेट मसल चुका है, सो हागवंतिया तो हडा राता करियाने, जिनना दी मांगदा संदूर चटन ले, मनोखने राखशदा रूपता रहा सी, तुसी ओ कलाकारो, उठो, संबलो, ते आ अपना फर्ज पहचानू। इमेल दा पता है, सर्बसुख at gmail.com, स-A-R-B-S-U-K-H at the rate gmail.com, अज इनना ही, रब रखा। आओ सुनों सुनाईए जी, किताब आँदे कोज पन्ने, आओ सुनों सुनाईए आओ सुनों सुनाईए जी, किताब आँदे कोज पन्ने